नमस्ते दोस्तों, HSBT mechanical engineering channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर किया करो दोस्तों। तो दोस्तों, आज हम आपके लिए फर्स्ट सेशनल जो पेपर होने वाले हैं, तो दो सब्जेक्ट के automobile engineering और इंस्पेक्शन एंड quality control, ये दो सब्जेक्ट हैं, उनके जो फर्स्ट सेशनल होने वाले हैं उनके इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेके आया हूँ, जो फर्स्ट सेशनल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और फाइनल थ्योरी के लिए भी। तो दोस्तों देखिए, सेशन ए जो सेक्शन ए है उसमें फर्स्ट क्वेश्चन है ऑटोमोबाइल एंड इट्स क्लासिफिकेशन। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है electric and hybrid vehicle. Third, define chassis and body of automobile. Fourth है write the principle of transmission system. Fifth है डिफाइन क्लच एंड गियर बॉक्स और थर्ड रियर एक्सल। उसके बाद sixth, list main component of transmission system. उसके बाद सेक्शन बी जो टेन मार्क का होता है और सेक्शन ए होता है थ्री मार्क का। फाइव क्वेश्चन होते हैं फिफ्टीन मार्क्स के। उसके बाद जो सेक्शन बी है उसमें से एक क्वेश्चन करना पड़ता है, टेन मार्क का होता है जो। उसके बाद ये देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है describe the layout of chassis with neat sketch. Chassis बतानी है नीट स्केच डायग्राम बना के। Second, explain the single plate clutch with neat sketch. तो ये दो टेन मार्क्स के हैं, इनमें से एक हमको राइट करना है। तो ये हो गया automobile engineering का। उसके बाद हम आपको दिखाएंगे IQC, inspection and quality control. तो देखिए दोस्तों, इंस्पेक्शन एंड quality control सबसे पहला जो क्वेश्चन है, सबसे पहला वो है डिफाइन द टर्म। पहला है इंस्पेक्शन एंड क्वालिटी, तो ये डिफाइन करना है हमको। Second question, write the name of standard of measurement and its explain. तो हमको स्टैंडर्ड ऑफ मेजरमेंट के नेम बताने हैं और उनको वर्णन करना है, जैसे प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी और वर्किंग। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन है व्हाट इज इंटरचेंजेबिलिटी, हमको डिफाइन करनी है। उसके बाद राइट एनी फाइव डब्ल्यू, जैसे why inspect, who inspect, where, ऐसे फाइव डब्ल्यू हैं जो इंस्पेक्शन के लिए हैं, तो वो हमें डिफाइन करने हैं। उसके बाद fifth question, write difference between remedial inspection और इन प्रोसेस इंस्पेक्शन, तो ये हमको इन दोनों के बीच में डिफरेंस बताना है। उसके बाद सिक्स क्वेश्चन है define principle of optical instrument used for measurement. Optical instrument का प्रिंसिपल बताने हैं हमको, किस सिद्धांत पर ये कार्य करते हैं। उसके बाद seventh question what is vernier caliper और उसका डायग्राम बनाना है और माइक्रोमीटर नेट स्केच। उसके बाद है सेक्शन बी में what is factor influencing the quality of manufacturing. Quality of manufacturing को कौन कौन से जो फैक्टर हैं प्रभावित करते हैं, तो ये टेन मार्क का हो गया वन।
ये इनमें से एक करना है टेन मार्क का। उसके बाद second question, explain profile projector in brief. Profile projector बताना है डायग्राम बना के। तो ये हो गए दो सब्जेक्ट के, और दो सब्जेक्ट को मैं शाम को लेके आऊँगा, उनको बताऊँगा कौन कौन से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं, या मैं आपको कल वीडियो लाऊंगा उसकी। तो दोस्तों इनको एक बार ज़रूर पढ़ें, ये आपके सेशनल से रिलेटेड और फाइनल थ्योरी से रिलेटेड क्वेश्चन है जो सारे चैप्टर का निचोड़ है, तो इनको एक बार ज़रूर पढ़ें। धन्यवाद।